प्रियच्छात्रो बही खाता लेखा करम खचछा बारवी के अंतर्गथ हम अध्याए 11 सम्लाव 5 लेखांकन अनपाथ अध्याए का अद्याएन कर रहे तहां पर जो यह इसका है इसके बारे में से जानेंगी तो तरलता शहां जैसा कि हम जनते है certificate all which इसकी उपकरम द्रूप से यह यह भुक्तान करने कि इस प्रकार की यह तरलता उनुस्तरगत के अंतरकत हां इसकी गढ़ने करते हैं तो यहां तरलता अनुपात की जो गर्णा है, यह संस्था की अल्पकालीन बित्ती इस्तिती की सद्रता की जाच के लिए की जाती है, अर्थात बहुत कम समय के लिए, अल्पकालीन समय के लिए जो उसकी बित्ती इस्तिती के इस प्रकार की है, उसकी मजबूती के इस प्रकार के लिए प्रियोग किया जाता है अर्थात ये अनुपात जो हम ग्याद करते हैं ये एक संस्ता के जो कम समय के लाइविल्टी जो हैं जो दायत तो हैं उनका जो भुक्तान करने की जो छंता है उसका माप किस प्रकार का है उसकी छंता की माप करने के लिए हम इस अनुपात की गरना करते हैं साथ ही ये बताता है अनपात हमें कि संस्था अपनी अल्पकालीन देता का समय पर भुक्तान करने में सच्छम है अत्वा नहीं अर्थात संस्था जो है वो अपने लाइविल्टी जो है शॉर्ट टर्म की लाइविल्टी जो है अल्पकालीन समय की जो लाइवि वो इसलिए की जाती है कि क्या संस्था की चालू संपत्तियां संस्था के अलपकालिन दायत अर्था चालू दायतों का भुक्तान करने की लिए सक्षम है अत्वा नहीं अर्था उस संस्ता की उस उक्रम की जो चालू संपतियां है वो संस्ता के अलपकालीन दायतु अर्था चालू दायतों का भुक्तान समय पर करने में सक्षम है अत्वा नहीं तो यहां पर तरलता अनुपात के अंतर mega जो है, हम विविन रूप में दो प्रकार से अनुपात, तीन प्रकार से अनुपातों की गर्ड़ना करते हैं तो इसको हम यहाँ पर देखते हैं जिसमें है नमबर एक चालू अनपात दूसरा नमबर है तरल या दरवता अनपात और तीसरा अती तरल या अती दरवता अनपात तो यहाँ पर तरलता अनपात के अंतरकत हम इस अनपात की गरणा जो तीन रूपों में करते हैं एक चालू अनपात दूसरा तरल या द्रवता अनपात और तीछा अती तरल सुपर लिक्विट रेटियो अती तरल या ती द्रवता अनपात में तो पहला जो है नमबर एक चालू अनपात ये क्या है इसके बारे में देखें ये अनपात जो है फर्म के अलपकालीन दायतों के भुकतान क करने की शंता किस प्रकार किये इसकी जाच करता है यह अनपाद जो है चालू संपत्ती एवं चालू दायत्यों के मध्य संबंद स्थापित करता है फर्म की जो चालू संपत्ती हैं और जो चालू दायत्यों है करेंट असेट्स और करेंट लाइविल्टी जो है इन दोनों के बीच में यहाँ पर संबंद स्थाफित करता है यह अनपात बताता है हमें कि ब्यावसाय के अलपकालिन दायतों का भुक्तान जो है करने के लिए फर्म की चालू संपत्ति पर्याप्त है अथ्वा नहीं अर्थात यह हमें चालू अनपात यह बताता है कि फर्म के जो अलपका बराबर चालू संपत्य ऌडटे चालू दाइतो रेटियो एक्वल टू करेंट असेट्स डिवाइड बाई करेंट लाइव एले यह चालू संपत्ती इस चालू अनपाथ जयाद मार्ने का सूत्र हाओ हम देखते हैं कि चालू संपत्ती क्या हैं 2004 संपत्ती आ वे है cop21igor एक बरस की आउधी में रोकल में परिवर्तित की जा सकती है जैसे इस टाक हो गया विभिन देंदार हो गई बिल्स रिसीविबिल हो गए प्राप्य बिल हो गए रोकर हो गई हस्ता हस्ता हाथ में रोकर बैंक में रोकर और प्रिप्रेट एक्सपेंसेज पूर्वधत व्याय और अल्पकालीन विनियोग आदी सामिल होते हैं यह जो चीजें यह हैं यह आपके चालू संपत्ति के अंतर प्रापबिल रोकड हांत में बेंग में रोकड पूरवदा तो भोलपिकाली बिनियोग आदी और यह ऐसी संपतियां हैं जिनको हम एक बर्स की अंदर कभी-भी रोकड में परिवर्टित कर सकते हैं चालू दायत तो क्या है चालू दायत वे हैं चिनका भुक्तान हमें एक बर्स के अंदर करना होता है वो कहलाते हैं चालू दायत करंट लाइविल्टीज अभी करंट लाइविल्टीज कौन कौन सी जैसे लेंदार हो गया देविल हो गया बैंक अधी विकर्स ओबर पाउधान आधी को संबलित किया जाता है यह ऐसे दायतों हैं जिनका भुक्तान हमें एक बर्स के भीतर करना है तो यह चालू दायतों क्या कौन से होते हैं हमने देखा कि लेंदार, देविल, बेंग, अधिविकर्स, अदत्त विया, आउटस्टेंडिंग एक्समेंस और करों यह जो है चालू दायतों कहलाते हैं अब यहां पर हम दोनों के जब अनपाथ की गर्णा करते हैं तो क्या बताता है कि यहां चालू संपत्यों का जो चालू दायतों पर आधिक है यह क्या होता है बहतर होता है अर्थाथ चालू दायतों पर चालू संपत्यों का आधिक है तो वो क्या है अनपात बेहतर है जैसे चालू अनपात माली जए दो अनपात एक होना हमने चालू अनपात ग्याद किया तो इसका जो रेट वह रहा है वो बता रहा है तो इसमें एक भाग जो है चाहिए अर्थार यहां पर यह बताता है कि संपत्ति के दो भाग की तुलना में दायतों का एक भाग संपत्ति के संस्ता के बाद होना चाहिए तो चालू अनपात यदि अधिक होता है तो लेंदारक के दायतों पूर्टा क्या है सुरक्षित रहते हैं अर्थात चालू अनपात का रेटियो यदि दो होता है तो इसका मतलब क्या है लेंदार के दायतों पूर्णता है सुरक्षित है मतलब दायतों से जादा है और यदि चालू संपत्ती का अनपात चालू दायतों से कम है तो ऐसी स्थिति में लेंदारों को पूर्ण भवपतान करने में संस्ता क्या हो सकती है? आ समर्थ हो सकती है तो ये चालू अन्पात कहलाता है इसमें हम एक सवाल देखेंगे कि निमने सूचना के अधार पर चालू अन्पात की गढ़ना कीजिए दिया है लेंदार किते हैं एक लाख साथ अजार, देविल हैं चालीस अजार, अदत्विया हैं बीस अजार, रोकल एक लाख, देंदार दो लाख, बैंक में रोकल पचास अजार, इस टाग जो है वो 90 अजार और पूर दत्विया जो है वो 30 अजार और प्राप बिल जो है वो पचास अजार तो इसमें हम सबसे पहले गढ़ना करेंगे चालू संपत्तियां कौन कौन सी हैं तो संपत्ति में जासा की बता है कैसा आगे आपका नगत एक लाख रोपे ये नगत डेबिटर्स देनदार जो हैं वो कितने के हैं दो लाख के ये भी संपत्ति है फिर बैंक में जमा ये आपके पचास अजार बैंक में रोका पचास अजार फिर प्राप पे बिल पचास अजार ये प्राप बिल पचास अजार फिर प्रिपेड़ एक्समेंस पूर्वदत व्याय तो पूर्वदत व्याय जो हैं आपके ये आगए तीस हजार रोपे और इस्टाक इस्ट तो इस टाक दब्बे हजार रुपे तो यह सब को हमने टोटल किया एक लाग दो लाग पचास हजार पचास हजार पीस हजार नब्बे हजार तो टोटल ही आये किता है पाच लाख बीस हजार यह क्या है चालू संपत्ति यहां हमने चालू संपत्ति की गर्णा की तो गर्णा क यह चालव धायत्र करेंट लाइविल्टी यह कौन-कौन सी है तो करेंट लाइविल्टी में जो है लेंदार यहां पर लेंदार कहा है यह लेंदार 10,000,60,000, एक लागँ साथ हजार लेने दार फिर देविल डेविल जो है चाली सजार रुपे ये चाली सजार फिर Outstanding Expenses आपके 20,000 रोपे तो अदब तो यह 20,000 यह क्या गए आपकी current liabilities तो हमने इनको प्लेस किया एक लाख साट अजार चाली सजार बीस अजार टोटल दो लाख बीस अजार जो है आपकी यह क्या गए current liabilities चालू दायत तो अभी यह सूत्र जो है हमारा चालू अनपाथ बराबर चालू संपत्ति वटे चालू दायत एक्वल टू पाँच लाख बीस अजार डिवाइड़ बाई दो लाख बीस अजार तो यह अनपाथ जो आया यहाँ पर 2.36 अनपाथ एक 2.36 अनपाथ 1 का रेटियो यहाँ पर आया फिर से लिख दे रहा हूँ यहाँ पर 2.36 अनपाथ 1 का यह रेटियो चालू अनपाथ का निकल के आगे हमारे सामने तो यहाँ पर यह क्या बता रहा है कि चालू दायत पर पर जो आधिक है संपत्यों का वो एक की तुल्ना में 2.36 है तो यह क्या है एक उपकरम के लिए एक बहतर चालू अनपाथ है इसके बाद हम दूसरा जो अनपाथ वह है लिक्विट तरलनपाथ यह द्रवता अनपाथ यह यह वेवसाय की तरलता अर्था द्रवता को दर्साता है यह सनपाथ कि चालू दायतों का समन्ध तरल संपत्नियों से किया जाता है अब तरल संपत्यां कौन सी है तरल संपत्यां वे संपत्यां हैं जो बिना किसी मूल लिहानी के रोकर में परिबर्तित की जा सकती है जैसे कैस है तो कैस हमारे हाथ में जितना है वो आज जितना है कल भी उतना ही रहेगा बैंक में जो जमा है रोकर बैंक में ज में किसी भी प्रकार की हानी हमें नहीं हो रहे जितना जिससे हमें लेना है वह तै है प्राप ते बिल में जो हमाँ टराशी है वह हम्में उतनब मिल नहीं मिलना है और अल्पकालीन बिन्योग अर्थात यह ऐसी संपत्ति हैं जिनके मूले में किसी भी प्रकार की हानी नहीं होनी है यहां सिर्फ जो है इस टाक वा पूर्वदत व्ययों इनको छोड़ दिया जाता है क्योंकि इनकी लिक्विडिटी में समय लगता है तरलता में समय ल संपत्यां कौन सी संपत्यां वे संपत्यां जो की बिना किसी हानी के सीगरता के साथ रोकण में कनवर्ट कर सकते हैं जैसे कैस बेंक कैस डेबिटर्स बिल्स रिजीवेल और शार्ट अम के इन्वेश्टमेंट अल्पकाली विन्यों यहां स्टाक और पूर्वदत व्यया को क्या है छोड़ दिया जाता है इसकी गर्णा हम तरल संपत्यां अनुपात में नहीं करते हैं इसका जो सूत्र है तरल अनुप और उसका सूत्रे साधार पर हमें एक सवाल देखते हैं यहां पर कि यहां तरल अनुपात हमें ग्याद करना है तो सबसे पहले सूत्र जो हमारा है तरल अनुपात बरावर तरल संपत्ति बटे चालुदायत तो हमें सवाल में से यहां पर तरल संपत्तियों को ग्याद करना कौन-कौन सी तरल संपत्ति तो जैसा की बताया श्टाक और पूर्ज़त्य वियायों को हमें यहाँ छोड़ देना है तो यहां रोकर को ले लिया हमने कैस एक लाग बैंक पचास हजार देंदार दो लाग और प्रापर बिल पचास हजार यहाँ पर जो है हमने इस टाक को छोड़ दिया ये ये इस टाक को छोड़ दिया और पूरवधत व्यायों को छोड़ दिया ये टोटल एक लाख पचास अजार दो लाख पचास अजार टोटल हो गया चाल लाख तरल संपत्ति हो गया अब चालू दायत तो जो है हमारे पूरवध के सवाल में हमने ग्याद कर चुके हैं अब यहाँ पर जो सूत्र हमारा तरल अनुपाथ ग्याद करने का तरल संपत्ति वेट चालू दायत तो बराबर चाल लाख डिवाइड बाए दो लाख बीस हाजार तो वन पाइंट एट अनुपाथ वन तो यहाँ पर बन पाइंट एट अनुपाथ वन यह क्या हमारा तरल अनुपाथ ग्याद हो गया तो इस आदार पर हमने यहाँ पर तरल अनुपाथ को ग्याद किया अब तीसरे जो है अती तरल अनुपाथ सुपर लिकुडिटी रेटियो यह अनुपाथ क्या है पूर्टा तरल संपत्यों है तरल दायतों के मद्द संबंद बताता है इसमें जो मुख्यरूप से सिर्फ रोकर से बैंक रोकर बा अती सीग्र विक्रा योग अल्पकालिन प् को छोड़कर सेश चल दायतों को सामिल किया जाता है जिसका सूत्र है अती तरल अनुपाथ बरावर अती तरल संपत्यों डिवाइड बाई तरल दायतों तो यहां पर अती तरल अनुपाथ के अंतर का जो है हम पूर्ण रूप से जो तरल संपत्यों है अर्थात ऐसी संपत के साथ ऐसी प्रतिवुतियां जिनको हम बहुत सीख्डिता के साथ बाजार में बेश सकते हैं यह पूडता है अती तरल संपत्तियों में आती है और तरल दाहितों में जो हैं यहां पर बैंक अदिविकरत को छोड़कर बाकी जो भी लाइविल्टी जे वो इसमें सामिल की करती है चल अनपात से क्या साथ संजाई है तरल अनपात से क्या साथ संजाई है इसके सूत्र को लिखिये और अती तरल अनपात से क्या साथ संजाई है इसको सूत्र को लिखिये